Can you please show how to do camera clipping? जैसे कि मैंने एक कैमरा सेट किया यहाँ पर, अभी ये कैमरा नहीं सेट है। एक है व्यूपोर्ट, व्यूपोर्ट क्लिपिंग भी होता है, CAMERA CLIPING भी होता है। तो व्यूपोर्ट पे आपको व्यूपोर्ट का क्लिपिंग यहाँ पर मिल जाता है, व्यूपोर्ट क्लिपिंग, आप व्यूपोर्ट पे क्लिपिंग कर सकते हो। ये है आपका आ, फार का, I think so फार का या नियर का है, हाँ ये देखो ये फार का है, यानी कि फार यानी कि दूर जो चीज़ें हैं वो कितने नज़दीक तक कटेंगी, ये है, ये है व्यूपोर्ट क्लिपिंग, राइट। और ये है नियर यानी कि नज़दीक का कितना कटेगा, ये है नियर। अभी मैं इसको बंद कर देता हूँ, अगर आप अगर CAMERA CLIPING करने जाते हो तो आप इसको बंद कर दीजिए, अगर आपका ये ऑन है तो इसको ऑफ कर दिया मैंने। तो अभी चलते हैं हम लोग CAMERA CLIPING की तरफ। एक CAMERA CLIPING जैसे नॉर्मल कैमरा आप यूज़ करते हो, नॉर्मल कैमरा में भी आपको CAMERA CLIPING मिलता है। सेलेक्ट कर दिया कैमरा और यहाँ पर आपको नीचे की तरफ दिखता है क्लिपिंग प्लेन करके मैनुअल, और यहाँ पर आपको नियर एंड फार दिखता है। नियर यानी नज़दीक का आपको क्लिपिंग करना है, नज़दीक का कितना क्लिपिंग करना है आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हो। मैं जब क्लिपिंग कर रहा हूँ अभी आपको पता नहीं चल रहा है, जैसे जैसे मैं बढ़ा रहा हूँ तब आपको पता चलेगा। ये देखिए क्लिपिंग अभी नज़दीक का क्लीन हो रहा है, यानी कि नज़दीक के इरेज हो रहे हैं, राइट। और दूर का मुझे इरेज करना है या दूर का मुझे कम करना है, दूर का क्लिपिंग के लिए ये है, ये CAMERA CLIPING, राइट। यह है नॉर्मल कैमरा में हो गया। अगर आप vray कैमरा यूज़ कर रहे हो, ठीक है, अगर आप vray कैमरा यूज़ कर रहे हो तो उसके लिए क्या है, मैं vray कैमरा एक्टिव कर लेता हूँ, create vray camera, control C. तो vray कैमरा के अंदर कैसा होता है CAMERA CLIPING, तो आप जैसे ही यहाँ पर क्लिक करते हो तो vray कैमरा में भी आपको नीचे की तरफ दिखेगा, जस्ट नीचे, बहुत नीचे जाना पड़ेगा आपको। और यहाँ पर आपको जस्ट इसमें मिलता है यहाँ पर ही ऑप्शन क्लिपिंग का। जब आप क्लिपिंग पे मार्क करो तो ये क्लिपिंग वाला ऑप्शन एनेबल हो जाता है CAMERA CLIPING का। इधर पे आपको नियर मिलता है, इधर मिलता है आपको फार। नियर यानी कि नज़दीक का आपको इरेज करना है, जितना आप बढ़ाओगे वो नज़दीक वाला जो प्लेन जो ऑब्जेक्ट्स है वो इरेज होना चालू हो जाएगा, वो render में नहीं दिखाई देगा। अगर आप दूर का इरेज करना चाहते हो, फार को आप कम करोगे तो आपको वो दूर वाला थोड़ा इरेज होना धीरे धीरे चालू हो जाएगा उसका। ये देखिए कुछ ज़्यादा ही हो गया, हाँ कुछ ज़्यादा तेज़ी से हो रहा है, ये देखिए दूर का इरेज हो गया, ठीक है। इस तरीके से ये नियर एंड फार्म काम करता है। नियर फार्म किस दर पे यूज़ होता है, समझ लो आपके सामने की तरफ कोई ऑब्जेक्ट्स आ रहा है, जैसे कि आपको ये टी पॉट नहीं चाहिए, आपके दो ऑब्जेक्ट्स ही render होने चाहिए, तब सामने के ये ऑब्जेक्ट को इरेज करके बाकी आप अपने दो टी पॉट को render मार लीजिए, दो टी पॉट render मार रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप काम कर सकते हो। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम।
pixelnil.com यहाँ मिलते हैं आपको three D model, scene file, texture और tutorials. और भी जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो।